आज हम लोग पानी फल जो शिंघाडा होता है उसी के आटे का हलवा बनाएंगे जो बहुत ही आसानी से आप घर पे इसको बना करके तयार कर सकते हैं ये टेश्टी भी होता है और हेल्दी भी होता है तो आप मेरे चैनल से नए चुड़े हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर तबा लीजिए अब इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम सिंघाड़े का आटा लेंगे जितना हम आटा लेंगे उतना ही घी लेंगे और उतना ही चीनी लेंगे जब घी गर्म हो जाए तो इसमें हम इस आटा को डालके अच्छ पानी लेंगे जब यह हमारी आटा गोल्डन ब्राउन हो जाए तब इसमें हम चीनी डालेंगे चीनी डालके उपर से इसमें हम तुरत पानी डाल देंगे अब इसको अच्छी तरीके से हम चलाते रहेंगे आपको देखने से लग रहा हो कि यह बिल्कुल पतला हो चुका है यह तुरत ही गाड़ी हो जाएगी जम के स्वात के लिसमें थोड़ी से इलाईची डालेंगे अब इसको हम लगातार चलाते रहेंगे देखे बिल्कुल गाड़ा हो चुका है और जेब यह पक करके तयार हो तो घी अपने आप बाहर आने लगेगा जिससे आपको पता भी चल जाएगा कि बिल्कुल आपकी हल्वा बन करके तयार है अब हम एक थाली में थोड़ी सी घी लगा लेंगे इसको चारो और अच्छे से मिला करके हम उसको फैला लेंगे देखे हमारी हल्वा एकदम बिल्कुल तयार है इसकी थिंकिंग बहुत जादा गाड़ा नहीं होना चाहिए बिल्कुल इसी टाइप का ही आप रखेंगे तब ही आपकी हल्वा आच्छी बन करके तयार होगी अब इसको हम थाली में निकाल लेते हैं अब इसको हम जमने के लिए छोड़ देते हैं तब तक यह ठंड़ा भी हो जाएगा देखिए आदे घंटे के करीब हो चुका हमारी हल्वा बिल्कुल जम गई है अब इसको हम कहट लेते हैं आप जिस सेप में चाहें उस सेप में आप इसको काट सकते हैं देखिए इसके पीसेज कितने अच्छे निकल रहे हैं आप मेरे चैनल से नए चुड़े हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए वेल आइकन की घंटी जरूर दपा लेजिए यह बहुत ही टेस्टी हल्वा बन करके तयार होते हैं अब किसी विब्रत में इसको खा सकते हैं